गुड इवनिंग एविवड़ी ओप्टिमल सिक्सेस टाजेक्टरी के ओनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है आज हम लोग बात करेंगे एंगुलर मुमेंटम के बारे में तो एंगुलर मुमेंटम के बारे में कुछ पॉइंट्स हैं सबसे फर्स्ट पॉइंट इस एक वेक्टर कॉंटिटी होती है इसका मतलब इसमें मेगनिचूट भी होता है डायरेक्शन भी होती है और ये ट्रेंगल स्लोग अफ वेक्टर एडिशन को फोलो करती है सेकिंड तिंग इस इसका जो रिप्रेजेंटेशन है इस रिप्रेजेंटेट भाइड़ शिम्बल वेक्टर एल आप देख सकते हैं एल इसका सिम्बल है और ये हमने याप वेक्टर का साइन यूज किया है थर्ड प्रोपर्टी इस इसके जो डायमेंशन से आप देख सकते हैं इसका देख सकते हैं ये इसका देख सकते हैं सिक्थ प्रोपर्टी इस इसका एक पैरलल नाम है इसको हम moment of momentum भी कहते हैं 7th point है It can be defined about a point and about an axis इसे हम एक point के about भी define कर सकते हैं और एक axis के about भी define कर सकते हैं उसके बाद हम इसके mathematics पे आएंगे तो सबसे पहले हम angular momentum जिसे vector L से हम present कर सकते हैं एक point का about another point देखेंगे मान दीजिए कोई point है जिसका angular momentum हमें देखना है किसी दूसरे point के about सब्सक्राइब की point object है कोई जो P पे है इसका velocity vector B है O point के about आपने अगर P को जोइन किया तो यह जो position vector है उसे P का This position vector is given by vector R मान दीजिए कि vector R और vector B के बीच का जो angle है दे angle is theta तो हम define करते हैं vector L is equal to M vector R cross vector B जहां पे M particle P का mass है vector R position vector है वो से P का और vector B P point का velocity है अगर हम इसे solve करें तो हम इसे simplify कर सकते हैं as M we know that R cross V can be defined as R V sin theta into N cap जहां पे N cap एक unit vector है जो perpendicular होता है to the plane of vector R and vector V यदि हम angular momentum के magnitude की बात करें आप यहां देख सकते हैं मैंने vector का sign अटा दिया है because I am talking only about the magnitude so it can be defined as mod of vector L which is M R V sin theta क्योंकि magnitude में हम unit vector include नहीं करेंगे